Hello friends, welcome my channel Study With Kartik. Today will study mensuration formulas. तो आज हम लोग यहाँ पे मेंसुरेशन में पढ़ेंगे यहाँ पे पैरेललोग्राम। तो आज हम लोग पढ़ेंगे कि कोई पैरेलल कोई भी पैरेललोग्राम का एरिया कैसे निकाले। अब यहाँ पे इसे हम लोग एक क्वेश्चन के मदद से समझेंगे। अब पैरेललोग्राम बेसिकली कुछ इस तरह दिखता है। ये है एक पैरेललोग्राम का फिगर। अब यहाँ पे क्वेश्चन है, the base of a parallelogram is twice its height. If the area of the parallelogram is 512 centimeter square, find the base and the height. अब मान लेते हैं कि ये एक पैरेललोग्राम है, ठीक है, ये एक पैरेललोग्राम है। अब बेस उसका क्या होता है, ये ये जो लाइन हम लोग देख रहे हैं ये वाला, इसे हम लोग कहते हैं बेस। तो बेस यहाँ पे क्या लिखा है, बेस यहाँ पे उसके हाइट का दो गुना है। अब उसका हाइट, उसके लिए पहले हम लोग को क्या करना होगा, उसके हाइट को कुछ मानना होगा। तो let the height be x, तो हम लोग हाइट मान लेंगे x, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे हाइट मान लेंगे x। अब हाइट यहाँ पे क्या होता है, अब जैसे कि मैंने बताया कि ये होता है बेस, इसे हम लोग नेम कर देते ए बी सी डी, इसे हम लोग नेम कर दिए। अब यहाँ पे हाइट क्या होगा इस पैरेललोग्राम का, ये सी से जो यहाँ पे स्ट्रेट लाइन जाएगा एग्जैक्टली बेस तक, उसे हम लोग कहते हैं हाइट। ये लाइन हो गया हाइट, इसे हम लोग कहते हैं हाइट। अब यहाँ पे क्वेश्चन में दिया the base of a parallelogram is twice its height. अब जो बेस है इस पैरेललोग्राम का, उसके हाइट का ट्वाइस है, मतलब उसके दो गुना है। अब मान लेते हैं अगर इसका हाइट अगर अगर मान लेते हैं इसका हाइट अगर पांच सेंटीमीटर है तो बेस क्या होगा दस सेंटीमीटर, उसका दो गुना। तो हाइट हम लोग यहाँ पे क्या माने हैं एक्स। अब एक्स का दो गुना क्या हो गया टू एक्स, तो टू एक्स हो गया इसका बेस का लेंथ। तो let the height be x, height हो गया इसका एक्स। अब हम मानते हैं base, let the base of the parallelogram of parallelogram be 2x, तो इसे हम लोग मान लेते हैं 2x। हाइट है x तो यहाँ पे है बेस हो गया 2x, यहाँ पे लिखा हुआ ये स्टेटमेंट है। अब if the area of the parallelogram is 512 centimetre square, find the base and height. अब मान लेते हैं यही पैरेललोग्राम का अगर एरिया है 512 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो यहाँ पे हम लोग को इसका बेस और हाइट का लेंथ ढूंढना है। अब हम लोग को ये सिर्फ एक लिटरल फॉर्म, अलजेब्रिक फॉर्म में पता है, पर उसका हम लोग को एग्जैक्ट सेंटीमीटर में हाइट ढूंढना होगा। तो वो हम लोग कैसे ढूंढेंगे, अब इसका पूरा एरिया होगा इस पैरेललोग्राम का, यहाँ पे एरिया है 512 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब कोई भी पैरेललोग्राम का एरिया का क्या होता है फॉर्मूला, हम लोग ये लिखते हैं area of parallelogram is equal to base into height Is equal to base into height centimetre square metre हम लोग लिखते थे यहाँ पे स्क्वायर यूनिट्स कोई भी पैरेललोग्राम का एरिया होता है। तो यहाँ पे क्या होगा base into height square units तो बेस यहाँ पे क्या है? टू एक्स टू एक्स हम लोग माने हैं बेस इंटू यहाँ पे हाइट क्या है? X two x into x centimetre square अब यहाँ पे इस पैरेललोग्राम का area two x into x centimetre square अब इससे हम लोग को क्या समझ आ रहा है? अब यहाँ पे पैरेललोग्राम का एरिया दिया हुआ है जो कि 512 सेंटीमीटर स्क्वायर है। अब कोई भी पैरेललोग्राम का एरिया का जो फॉर्मूला होता है होता है बेस इंटू हाइट तो यहाँ पे हो गया two x into x centimetre square यानी कि अगर हम लोग इससे इस इस तरह से इक्वेशन बना सकते हैं और हम लोग फिर यहाँ पे एक्स के वैल्यू ढूंढ लेंगे। इक्वेशन हम लोग बनाते हैं टू एक्स इंटू एक्स यहाँ पे हो गया is equal to यहाँ पे five hundred twelve centimetre square लिखने का ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। टू एक्स स्क्वायर हो गया is equal to five hundred twelve two x into x हो गया ये एक्स स्क्वायर फिर x square is equal to five hundred twelve ये टू मल्टीप्लीकेशन में divide by two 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 जा four one one two five ten one two two six twelve two fifty six अब एक्स का वैल्यू क्या हो गया? रूट टू फिफ्टी सिक्स अब यहाँ पे स्क्वायर है तो उससे स्क्वायर चल जाएगा तो रूट में चल जाएगा रूट टू फिफ्टी सिक्स अब यहाँ पर हम लोग इसका ढूंढते हैं वैल्यू एक्स का आंसर सिक्सटीन ये हो गया सिक्सटीन अब रूट सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन से हम लोग को मिल रहा है टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स यहाँ पे सिक्सटीन हो गया इसका आंसर तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू हो गया यहाँ पे सिक्सटीन एक्स का वैल्यू है सिक्सटीन सेंटीमीटर और यहाँ पे हम लोग को ढूंढना था बेस और हाइट तो बेस का लेंथ यहाँ पे क्या मानते हैं हम लोग? टू एक्स हम लोग ये लिखते हैं base is equal to two x तो ये हो गया टू इंटू एक्स का वैल्यू क्या है? सिक्सटीन सेंटीमीटर यानी कि बेस का लेंथ हो गया थर्टी टू सेंटीमीटर अब हाइट क्या मानते हैं हम लोग? एक्स तो height is equal to x जो जिसका वैल्यू हो गया सिक्सटीन सेंटीमीटर तो ये हो गया इसका आंसर थर्टी टू हो गया अभी थर्टी टू सेंटीमीटर बेस और हाइट हो गया सिक्सटीन अब और हम लोग इसको वेरीफाई करना होगा कि आंसर सही आया नहीं तो हम लोग क्या करेंगे? यही फॉर्मूला का यूज़ करेंगे पैरेललोग्राम को एरिया जो कि होता है बेस इंटू हाइट तो बेस क्या है? थर्टी टू हाइट क्या है? सिक्सटीन तो थर्टी टू इंटू सिक्सटीन हम लोग करते हैं। तो ये आ गया फाइव हंड्रेड ट्वेल्व तो five hundred twelve centimetre square हो गया इसका एरिया सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर हो गया सेंटीमीटर स्क्वायर तो इसका आंसर सही है। तो इस तरह से हम लोग पैरेललोग्राम का कोई भी एरिया ढूंढ सकते हैं। ये मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल दिया था कि अगर ऐसे और भी अलग अलग तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं, जहाँ पे बेस दिया होगा और एरिया दिया हुआ होगा, पर हाइट नहीं दिया होगा। वैसे इसमें हो सकता है कि हाइट दिया हुआ हो, हाइट नहीं दिया हुआ पर बेस और एरिया दिया हुआ हो, या फिर कुछ और भी रेशियो में भी आ सकता है। तो इस तरह से हम लोग सॉल्व करना है।
इसी फॉर्मूला से करना है और इक्वेशन बना के करना है जहां पे जरूरत पड़े। So we'll study more about, uh, mensuration in the next video. Please subscribe my channel and thank you so much for watching.